कोई आदमी इस देश के सबसे बड़े ज़ंडे को काट देता है जिसके बाद वो ज़ंडा काफी तेजी से नीचे गिरने लगता है और ज़ंडे को नीचे गिरता देख उस देश के तमाम लोगों की नजर उस पे पड़ती है लेकिन इसके बाद जो इंसान जहां पर होता है वो अपने सारे कामों को छोर कर उस जंडे को बचाने के लिए दौरने लगता है और उस गिरते हुए जंडे को बचाने के लिए लोग नदी में छलांग मार कर तैरने लगते हैं जिसके बाद देखते ही देखते हैं वहाँ पर करोरों की भीड जमा हो जाती है फिर पहले आने पगर कर नीचे कूच जाता है और इस तरह से वो जंडा वापस अपनी जगह पर आ जाता है